हेलो एवरीवन, तो फ्रेंड्स आज मैं आपसे बहुत ही सुंदर Sleeve design शेयर करने वाली हूँ। काफ़ी ट्रेंड में भी है आजकल। तो ये देखिए, ये मैंने नॉर्मल स्लीव ली है, लेंथ साढ़े आठ इंच ली है मैंने इसकी। सेंटर में मैंने एक कट लगा दिया है। अब एक कपड़ा एक और लिया है मैंने, इसकी लेंथ मैंने ली है पाँच इंच, चौड़ाई मैंने ली है थ्री इंच। इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे और सिलाई लगा के इसको पलट लेंगे। इसकी ये सिलाई को बीच में रख के ना अच्छे से प्रेस लगा लेंगे हम। इसको अच्छे से प्रेस कर लिया है मैंने। ये हमारा सेंटर का कट मैंने लगाया हुआ है। इसको बिल्कुल सेंटर में हमने रखना है पट्टी को, और ये हमारा सीधा साइड है। पट्टी को भी सीधे के ऊपर इस तरीके से सीधा रखना है। बिल्कुल सेंटर मिलाते हुए हम बीच में एक सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरीके से। तो एक और Fabric चाहिए हमें, तो ये Fabric लिया है। जितनी हमारी ये स्लीव की चौड़ाई है ना, इससे बड़ा ही चाहिए, क्योंकि हमारी जो ये वाला कपड़ा रहेगा ना, इसमें लगेंगी प्लेट और ये छोटा हो जाएगा, इसलिए एक एक इंच इससे बड़ा चाहिए। ये देख लीजिए, ये हमारा फोल्ड पड़ा हुआ है और ये इतना बड़ा रखा हुआ है मैंने, कम से कम भी दो इंच बड़ा रखेंगे। अब इसको इस तरीके से कर लेंगे हम उल्टा, और इस तरीके से ये वाला सीधा रहेगा हमारा, ये वाला कपड़ा उल्टा रहेगा, इस बात का ध्यान रखना है। इसको भी हम सेंटर कट लगा लेंगे एक, ताकि बिल्कुल सेंटर से मिलकर आए। बिल्कुल सेंटर मिलाते हुए रखना है। अब इस तरीके से इस कपड़े को करेंगे। मार्जिन जो है वो स्लीव के साइड में चला जाएगा और यहाँ पे हमने एक स्टिच लगानी है स्लीव के ऊपर। बस यहाँ पे जो हमने ये पट्टी लगाई है ना, उतना उतना हमने छोड़ देना है, उसके ऊपर हमने सिलाई नहीं लगानी। जो टॉप स्टिच लगा रहे हैं ना, हम उसके ऊपर नहीं लगाएंगे। इतनी गैप में हम स्टिच नहीं लगाएंगे। इतनी गैप पे जो हमने टॉप स्टिच नहीं लगाई है ना, और जो हमने दूसरी स्टिच लगाई है उसे भी खोल देना है उतनी ही गैप में।
तो ये देखिए, ये मैंने खोल दिया है। अब ये वाला जो फैब्रिक है ना, इसको हमने थोड़ा थोड़ा फोल्ड कर लेना है यहाँ से। तो फ्रेंड्स अब क्या करना है ना, हमने यहाँ पर ना छोटी छोटी प्लीट्स लगानी है इस तरीके से, बो टाइप का बनेगा ये। तो अब ना हम प्लीट्स लगा लेते हैं, तो इस तरीके से कर लेंगे और बिल्कुल सेंटर में हमने सिलाई लगानी है। तो ये देखिए, ये हमारा सेंटर हमने कट लगाया हुआ है पहले भी, और बिल्कुल सेंटर में जो प्लीट्स हमने तैयार करनी है ना, वो एक इंच का उसका होना चाहिए। तो इस तरीके से हो जाएगा। और ये जो है ना पट्टी, इसको ना, ये जो हमने गैप छोड़ा था ना, इस तरीके से ये इसी गैप से निकाल लेना है इस पट्टी को। और यहाँ से देखेंगे, ये देखिए यहाँ पे इस तरीके से करेंगे ना, तो ये आ गई हमारी पट्टी। इसको हम जहाँ से खुला छोड़ा था इस तरीके से करके ना वापस से स्टिच कर लेंगे। अच्छे से करना है, बिल्कुल फिनिशिंग से। तो फ्रेंड्स ये देखिए यहाँ से बंद हो गया है। अब ना हमने यहाँ से सिलाई लगानी है इसको, यहाँ से हमने सिलाई लगानी है, उल्टे साइड से लगाएंगे हम सिलाई। तो अब लास्ट काम क्या करना है, यहाँ पर ना इस तरीके से बो को करेंगे और यहाँ पर हम सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए पूरी कंप्लीट हो गई है हमारा Sleeve design और यहाँ से ये बो भी अटैच हो गया अच्छे से। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.